हेलो प्यारे बच्चों, मैं आपका SY Sir. ये important reaction and conversion on fingertip के सीरीज में आज लेक्चर नंबर टेन में हम पढ़ेंगे एक और इंपॉर्टेंट रिएक्शन जिसका नाम है Gabriel Phthalimide synthesis of one degree amine. इसके नाम के आगे आप लिख सकते हो Gabriel's phthalimide synthesis of one degree amide. Amine मतलब इस मेथड से हम वन डिग्री एमाइन का फॉर्मेशन करते हैं, अर्थात ये एमाइन चैप्टर का रिएक्शन है, एमाइन बनाने का प्रोसेस है। ठीक है, ये एनसीईआरटी ट्वेल्थ के एनसीईआरटी के एमाइन चैप्टर में एमाइन बनाने का एक प्रोसेस है। मैंने आपको बताया था कि चार पांच रिएक्शन जो एमाइन चैप्टर के हैं वो आपके आपके शिफ्ट में हंड्रेड परसेंट आने के चांसेस हैं। वो चार पांच रिएक्शन में एक ये भी रिएक्शन है। वो चार पांच रिएक्शन का नाम मैं फिर से बता दूं। <clears throat> पहला कि कार्बिल एमाइन रिएक्शन, दूसरा है Gabriel phthalimide synthesis of one degree amine, तीसरा है हाफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन और चौथा है रिएक्शन विथ हिंसबर्ग रिएजेंट या हिंसबर्ग टेस्ट जिसको कहते हैं, एंड पांचवा रिएक्शन है reaction with benzene, reaction with N A N O two S C L जिसे डाइजोटाइजेशन रिएक्शन कहते हैं, और जो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बनता है उसके रिएक्शन। अगर हम इनको मिला लें तो पक्का हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं। ये सिर्फ जेई मेंस नहीं, neet jee मेंस में भी पूछ सकता है, नीट में भी पूछ सकता है, जेई एडवांस में भी पूछ सकता है, है ना, आपके बोर्ड में भी पूछ सकता है। वो बोर्ड आपका कोई सा भी हो, किसी भी स्टेट का बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, वो कहीं से भी पूछ सकता है। तो इसलिए ये रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, अगर हम Hofmann bromamide degradation reaction, carbyl amine reaction, इन रिएक्शन को सेवन स्टार देते हैं तो इसको फाइव स्टार देते हैं, Gabriel phthalimide synthesis of one degree amine. इससे भी अच्छी एक टेक्निक है एमाइन बनाने का, जिसे कहते हैं वन डिग्री एमाइन बनाने का, जिसे कहते हैं हाफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन मेथड, जो हम आगे पढ़ाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Gabriel phthalimide synthesis of one degree amine. Actually Gabriel नामक साइंटिस्ट ने थैलिमाइड का प्रयोग करके वन डिग्री एमाइन बनाया, इसीलिए इसका नाम पड़ा Gabriel phthalimide synthesis of one degree amine. Phthalimide क्या होता है मैं आपको बता दूं, ये मैं एक एक करके आपको सिखा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। जैसे ये होता है phthalic acid, benzene one two dicarboxylic acid को हम थैलिक एसिड कहते हैं। Benzene one two dicarboxylic acid को हम कहते हैं थैलिक एसिड। इसे लिखा जाता है पी एच साइलेंट होता है, P H T H A L I C, phthalic acid. ठीक है, अब अगर इसका रिएक्शन हम अमोनिया से करा दें, मात्र अमोनिया से करा दें, सिर्फ अमोनिया से करा दें, तो इनके बीच में एसिड बेस रिएक्शन होता है। दो अमोनिया के मॉलिक्यूल एक थैलिक एसिड के साथ रिएक्शन करके बना देता है ammonium salt of phthalic acid, या अमोनियम थैलिमाइड कह सकते हैं आप।
this one ammonium phthalimide. और फिर इसको अगर हम हीट कर दें तो पहले यहां से दो H, पहले यहां से दो H और ये O बाहर निकल जाएगा, यहां से भी दो H और O बाहर निकल जाएगा, एक दो H और एक नाइट्रोजन यहां बचेगा। और याद रखना ये O और ये H2 बाहर निकाल दो, ये O ये H2 बाहर निकाल दो। ये एक तरीका है, एक ट्रिक है। यहाँ से वाटर के मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएंगे और ये ammonium salt of phthalic acid, जिसे अमोनियम थैलेट कहते हैं, ये बन जाएगा phthalimide, amide of phthalic acid, है ना। इसे कहते हैं P H T H A L phthalimide, phthalimide. अभी हम थैलीमाइड नहीं है। और फिर इसको हम वापस हीट कर दें, याद रखिएगा थोड़ा स्ट्रॉन्ग हीट कर दें यहाँ पर, ठीक है, तो ये वापस रिएक्शन करेगा, ये नाइट्रोजन न्यूक्लियोफाइल बन के एक कार्बोनिल कार्बन पर अटैक करेगा या एक प्रॉपर तरीके द्वारा ये यहाँ अटैक करेगा। फिर यहाँ से NH2 और यहाँ से एक H बाहर निकल जाएगा, अमोनिया मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा और we get this anhydride of anhydride क्या थैलीमाइड, वी गेट एनहाइड्राइड नहीं, इसे बोलेंगे हम थैल इमाइड। ये थैल एमाइड है, A M I D E लिखा है, ये थैल इमाइड क्योंकि इसमें एन एच ग्रुप है, तो P H T H A L I M I D phthalimide, यह है थैलीमाइड। इसी थैलीमाइड का प्रयोग करके, ये इसी थैलीमाइड का प्रयोग करके गैब्रियल नामक साइंटिस्ट ने एमाइन का फॉर्मेशन किया है जी। उन्होंने कहा घर में थैलीमाइड रख लो, थोड़ा बेस रख लो, घर में पानी रख लो, एल्काइल हैलाइड रख लो, जो एमाइन चाहिए वो आप यहाँ पर बना सकते हैं। अगर आपके घर में ढेर सारे एल्काइल हैलाइड हैं तो बस एक जरूरत है यहाँ पर थैलीमाइड की, घर में बॉटल में। अब कैसे इस थैलीमाइड का प्रयोग करके गैब्रियल नामक साइंटिस्ट ने एमाइन बनाया था, अब मैं वो बताता हूँ। ये तो थी भूमिका, थैलीमाइड क्या होता है, गैब्रियल इंसान। नेक्स्ट, थैलीमाइड का प्रयोग, ये है Gabriel Phthalimide, जिसे कहेंगे G P S, Gabriel phthalimide synthesis, है ना। ये वो रास्ता बताने वाला जीपीएस नहीं है ना, ये है गैब्रियल। थैलीमाइड में जो नाइट्रोजन से जुड़ा हाइड्रोजन होता है ये बहुत ज्यादा एसिडिक होता है, ये बहुत ज़्यादा, ये हाईली एसिडिक होता है, बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है, है ना, ये बहुत ज़्यादा एसिडिक हाइड्रोजन होता है। क्यों? क्योंकि अगर ये यहाँ से हाइड्रोजन हटा तो इस माइनस चार्ज का दोनों तरफ रेजोनेंस होने के चांसेस है, और दोनों साइड से इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच होने की वजह से ये हाइड्रोजन हाईली एसिडिक होता है, बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है, highly acidic. Active methylene compound के हाइड्रोजन से भी ज़्यादा एसिडिक होता है, क्योंकि एक्टिव मिथाइलिन कंपाउंड में कार्बन होता है, यहाँ पर एक्टिव मिथाइलिन नाइट्रोजन है और साथ में दोनों तरफ माइनस एम ग्रुप अटैच है, तो बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है। इसका रिएक्शन हम कराते हैं बेस के साथ, वो बेस इस हाइड्रोजन को चुरा लेता है। देखो इस हाइड्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज रहता है तो इस हाइड्रोजन को OH यहाँ से चुरा लेगा, और जैसे यहाँ से हाइड्रोजन चोरी होगा नाइट्रोजन पर आ जाएगा माइनस चार्ज, ठीक है। अच्छा, नाइट्रोजन का लोन पेयर इसके पास है, उसको कोई लेना देना नहीं है, ये बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन यहाँ पर और आ जाएगा और ये बन जाएगा थैलीमाइड का आयन। ये अब हम इस थैलीमाइड का रिएक्शन करा दें जी, इसी के साथ हम जोड़ते हैं के प्लस पोटेशियम थैलीमाइड, इसका रिएक्शन करा दें एल्काइल हैलाइड के साथ, आर एक्स के साथ। जो एमाइन बनाइए वो एल्काइल हैलाइड ले सकते हैं। हमें पता है कि एल्काइल हैलाइड के आर पर प्लस चार्ज होता है और हेलोजन एक लिविंग ग्रुप प्रेजेंट है, इस पर आसानी से न्यूक्लियोफाइल का रिएक्शन अटैक हो सकता है और ये न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन आसानी से शो करता है, जिसे S N one S N two reaction कहते हैं। और ये जो थैलेमाइड का सॉल्ट बना है it's behaving like a nucleo like a nucleophile, ये एक प्रकार से न्यूक्लियोफाइल ही है क्योंकि नाइट्रोजन पे माइनस चार्ज है, तो ये न्यूक्लियोफाइल बनके यहाँ पर ये इस आर पर अटैक करता है, जैसे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं होता S N one S N two reaction, वो एस एन टू मैकेनिज्म द्वारा इस पर अटैक होता है एस एन टू मेथड द्वारा, और ये आर के साथ थैलीमाइड जुड़ जाता है and we get this N alkyl phthalimide, N alkyl phthalimide. और ये हेलोजन यहाँ से बाहर निकल गया, रास्ते में के के साथ मिलके बना देगा माइनस के एक्स, यही बना N alkyl phthalimide, P H T H A L I M I D, N alkyl phthalimide. ये एन पर जो एल्काइल ग्रुप है, अब अगर ये मिथाइल होगा तो बोलेंगे एन मिथाइल थैलीमाइड, इथाइल होगा तो एन इथाइल थैलीमाइड, जो भी ग्रुप लगा होगा उस ग्रुप का नाम लेकर के आप बोल सकते हैं N alkyl phthalimide. Alkyl group का नाम लो और थैलीमाइड लास्ट में बोल दो, ये है। अब इसका हाइड्रोलिसिस बहुत आसान होता है। अब इसकी हाइड्रोलिसिस हम कर दें यहाँ पर, याद रखिएगा, हम देखो एल्कोहलिक केओएच हम जो लेते हैं तो ये केओएच शुद्ध नहीं होता, ये एक्वस केओएच, इसमें ढेर सारा वाटर भरा होता है, ठीक है, तो यहाँ पर जो KOH और वाटर भरे हैं इसका रिएक्शन वाटर के साथ KOH की उपस्थिति में करा दें तो याद रखिएगा फिर से ये वाला बॉन्ड हाइड्रोलाइज हो जाएगा, और चूंकि नाइट्रोजन पर कौन सा नेगेटिव चार्ज है, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है, तो जब भी आप वाटर से रिएक्शन करेंगे तो ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, नाइट्रोजन पे माइनस आ जाएगा और कार्बन पर प्लस। नाइट्रोजन का माइनस वाटर की एच को लेकर के बना देगा, यहाँ पर H आ जाएगा, यहाँ OH। फिर उसी प्रकार से जैसे ऊपर वाला बॉन्ड टूटेगा ठीक उसी प्रकार से नीचे वाला बॉन्ड भी टूट के ऊपर जाएगा, यहाँ पर माइनस और कार्बन पर प्लस आएगा, और वाटर का दूसरा मॉलिक्यूल जो होगा यहाँ OH जुड़ जाएगा और यहाँ H आ जाएगा, and we get this plus NH2R। और मैं आपको बताऊं ये मोहल्ला बेस है, OH माइनस है, तो बेस के मोहल्ला में अगर एसिड बनेगा तो इसका हाइड्रोजन फिर से चोरी होगा और ये एसिड कन्वर्ट हो जाएगा कैसे, ये O माइनस में, इसके OH को बेस छुड़ा लेगा और ये आ जाएगा O माइनस KOH और यहाँ पर K जुड़ा रहेगा, ये बन जाएगा पोटेशियम थैलिमाइड और यहाँ पर बन गया वन डिग्री एमाइन। ध्यान से देखिएगा, ये नाइट्रोजन, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो एक H आएगा, ऊपर वाला बॉन्ड टूटेगा तो एक H आएगा, ये इसमें हमेशा नाइट्रोजन पे दो H आएंगे और एक आर ग्रुप जुड़ा होगा, इसलिए इसमें हमेशा वन डिग्री अमाइन का ही फॉर्मेशन होता है। तो by this method we can prepare one degree amine. अच्छा, अगर यही रिएक्शन को स्टेप बाय स्टेप लिखा जाए, जैसे इसी रिएक्शन को स्टेप बाय स्टेप लिखा जाए, हाँ ठीक है, स्टेप बाय स्टेप अभी मैं क्वेश्चन करूंगा, पहले तो मैं इसके बारे में आपको समझा दूं कि by this method, by this method only one degree amine, only a few one degree amine, only a few one degree amine can be prepared, not two degree and three degree. अच्छा, एक और बात बता दूं, इस मेथड द्वारा हमने a few one degree amine क्यों लिखा, हर वन डिग्री अमाइन को क्यों नहीं? ध्यान से देखिएगा, इसमें जो एक स्टेप है यहाँ पे, ये आर एक्स के ऊपर जब न्यूक्लियोफाइल का अटैक हो रहा है तो ये एक स्टेप एस एन टू वाला स्टेप है। तो जो एल्काइल हैलाइड का alkyl part S N two reaction show करने के योग्य होता है या जिस पर एस एन टू रिएक्शन संभव होता है, वो एमाइन का तो हम फॉर्मेशन कर लेते हैं, लेकिन जहां पर एस एन टू रिएक्शन नहीं होता उस एमाइन का हम फॉर्मेशन नहीं कर पाते। जैसे कौन कौन से एमाइन नहीं बना सकते, है ना, those amine, those amine can not, those one degree amine can't prepare of which related alkyl halide, उससे जुड़ा हुआ एल्काइल हैलाइड है ना, do not show S N two reaction. जैसे एग्जाम्पल, जैसे हम एरोमेटिक एमाइन का फॉर्मेशन नहीं कर सकते, इसका कारण क्या है? एरोमेटिक से अगर क्लोरीन आप जोड़ देंगे, यहां पर सपोज आपने ये क्लोरोबेंजीन अगर लिया, अगर आपने यहां क्लोरोबेंजीन लिया तब ये एमाइन बनेगा, लेकिन ये एस एन टू रिएक्शन ही नहीं शो करता। तो अगर आप ये लेंगे तो रिएक्शन आगे बढ़ेगा ही नहीं नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर पे। ये नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर पे S N two reaction show नहीं करता। इस पर S N two reaction show कराने के लिए तीन सौ से ऊपर डिग्री सेल्सियस और तीन सौ से ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर की आवश्यकता पड़ती है, और यहाँ पर टेम्परेचर नॉर्मल है तो ये रिएक्शन नहीं शो करता, तो इसलिए इस एमाइन का हम फॉर्मेशन नहीं कर सकते जी, एरोमेटिक एमाइन। दूसरा, थ्री डिग्री एमाइन का हम three degree sorry three degree carbon से जुड़ा वन डिग्री एमाइन नहीं बना पाते, क्योंकि अगर थ्री डिग्री कार्बन से क्लोरीन जोड़ देंगे आप, सपोज थ्री डिग्री कार्बन से क्लोरीन जुड़ा हो तो इस पर एस एन टू रिएक्शन होता ही नहीं। एस एन टू रिएक्शन कराने जाएंगे तो यहाँ ई टू होने लगेगा, तो इसका एस एन टू रिएक्शन न होने की वजह से थ्री डिग्री अमाइन का भी हम फॉर्मेशन, थ्री डिग्री कार्बन से जुड़े वन डिग्री अमाइन का फॉर्मेशन हम नहीं कर पाते।
है ना। तो एक तो हो गया एरोमेटिक एमाइन, एक तो one degree amine which is attach with three degree carbon, उनका भी हम फॉर्मेशन नहीं कर पाते। इसके अलावा अगर कहीं ब्रिजहेड कार्बन से एन एस टू अटैच हो, बाईसाइक्लिक कंपाउंड का ब्रिजहेड कार्बन पर एन एस टू अटैच हो, तो इस एमाइन का भी फॉर्मेशन हम नहीं कर पाते, इसका भी फॉर्मेशन नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि अगर क्लोरीन अब ब्रिजहेड कार्बन से जुड़ा होता है तो यहाँ पर उसका एस एन टू रिएक्शन नहीं होता है। तो इससे आप वन डिग्री अमाइन बनाते जरूर हैं, लेकिन वन डिग्री एरोमेटिक अमाइन नहीं बना पाते। One degree amine in which N S two group attach with three degree carbon, उसे भी नहीं बना सकते। One degree amine in which N S two group attach with bridgehead carbon, इनको भी हम नहीं बना सकते। यस, इसे टू डिग्री अमाइन तो बना ही नहीं सकते, सिर्फ वन डिग्री ही बनाते हैं, लेकिन वही जिससे जुड़ा हुआ एल्काइल हैलाइड क्या शो करता है, एस एन टू। अब ध्यान से देखिएगा, ये रिएक्शन की शुरुआत यहां से, अगर इसी रिएक्शन को मैं ध्यान से आपसे पूछना चाहूं, इसी क्वेश्चन को ध्यान से पूछना चाहूं, मैं यहां से स्टार्ट करूं, तो इसका सबसे पहले रिएक्शन बेस के साथ किया है। यहां बेस के स्थान पे के ओ एच ले सकता है, एन ए ओ एच ले सकता है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस ले सकता है, कोई और बेस बी ए ओ एच का होल ट्वाइस ले सकता है, कोई और भी बेस यहाँ ले सकता है, तो कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर एक बेस होगा। फिर इसके बाद सेकेंड स्टेप, बेस होने से ये एसिड बेस रिएक्शन होगा। फिर सेकेंड स्टेप में बेटा एल्काइल हैलाइड लेंगे तो एस एन टू रिएक्शन होगा। फिर थर्ड स्टेप में हाइड्रोलिसिस करेंगे। ये हाइड्रोलिसिस एसिडिक मीडियम में भी किया जा सकता है, मतलब this hydrolysis can be done in acidic medium. आप वाटर के साथ H प्लस ले सकते हैं, तब यहां पर ये सॉल्ट नहीं बनेगा, तब ये थैलिक एसिड का ही फॉर्मेशन होगा। हाइड्रोलिसिस में अगर यहां पर लिखा हो, जैसे मैं इस एक दूसरे कलर के पेन से लिख दूं यहां पे आ, ये पिंक आपका फेवरेट कलर मैंने लिखा, कुछ बच्चे मुस्कुरा रहे, बोले मेरा फेवरेट नहीं, कुछ बच्चे बोले नहीं मेरा फेवरेट है, कुछ बॉय स्टूडेंट भी बोल रहे मेरा फेवरेट है, है ना। वाटर के साथ H प्लस ले लो, तो एमाइन तो वही बनेगा, लेकिन यहां पर इसके स्थान पे ये सॉल्ट नहीं बनेगा, इसके स्थान पे बन जाएगा ये, इसके स्थान पे थैलिक एसिड। अब देखो क्वेश्चन पूछने का तरीका है ना, क्वेश्चन पूछने का तरीका जिसे देख करके आपको डर लगेगा, अरे उड़ी बाबा ये तो बहुत कठिन सवाल है, अरे ऊपर वाला चाहा इंशाअल्लाह आप जल्दी ही अब I T N I T triple I T में पहुंच जाएंगे, डोंट वरी, है ना, डरने की कोई बात नहीं है। देखो क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमने लिया यहाँ Gabriel Phthalimide ले लिया, अब आपसे पूछ लिया, सबसे पहले इसका रिएक्शन KOH के साथ करा दो। सेम रिएक्शन मैं लिख रहा हूं, बस लिखने का तरीका बदल रहा है। फिर हमने इसका रिएक्शन एल्काइल हैलाइड के साथ करा दो, फिर हमने इसका रिएक्शन वाटर से करा दो। अब की बार वाटर और हमने H प्लस ले लिया, तो बताओ यहां पर बनेंगे दो कंपाउंड, एक बनेगा P और दूसरा बनेगा Q। ये P और Q क्या होंगे, जिसमें एक बार बता देगा कि Q थोड़ा बेस है, है ना, बेसिक नेचर ऑफ P, ये बेस है, तो जो बेस है वो एमाइन होगा और जो बेस नहीं है वो एसिड होगा। ओके, इसी क्वेश्चन को अब ये एमाइड बनता कहां से है वहां से पूछ सकता है, कैसे, ध्यान से देखना। इसी क्वेश्चन को पूछने का एक और तरीका जी, यहां से ये इससे पूछ सकता है, इससे इसका हम अमोनिया से रिएक्शन कराते हैं तो अमोनिया से रिएक्शन करा के फिर हीट करते हैं तो ये बनता है। अगर कभी कोई लिखे सेम रिएक्शन, ध्यान से देखिएगा, इस रिएक्शन को अमोनिया से रिएक्शन करा के और हीट लिखा हो यहां पर हीट, तो आप एमाइड बना देंगे। अमोनिया सिर्फ लिखा हो तो गाड़ी यहां पर रुकेंगे, अमोनिया के साथ हीट लिखा हो तो गाड़ी यहां पर ले जाएंगे, और अमोनिया के साथ अगर स्ट्रॉन्ग हीट लिखा हो तो गाड़ी आप यहां पहुंचा देंगे। इसे तीन तरह से लिखेंगे, अमोनिया फिर हीट, अमोनिया लिखा हो तो अमोनियम सॉल्ट बनाएंगे, हीट लिखा हो साथ में तो एमाइड बनाएंगे, स्ट्रॉन्ग हीट लिखा हो तो ये थैलीमाइड बनाएंगे। ओके, देखो अगर मैं इसमें लिख दूं अमोनिया का रिएक्शन इससे कराऊं और हीट के साथ, तो आप ये बना देंगे। ध्यान से देखिएगा, मैं इसका रिएक्शन इसके साथ कराऊं, अमोनिया का रिएक्शन कराऊं और स्ट्रॉन्ग हीट लिख दूं तो ये बन जाए। ठीक है, तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है। ठीक है, ये कहां से बनता, ये कहां से बनता, ध्यान से देखिएगा। इसको बनाने का तरीका होता है बेंजीन के ऑर्थो पोजीशन पे कोई एल्काइल ग्रुप अटैच, कोई भी alkyl group attach, ethyl methyl propyl, कोई भी एल्काइल ग्रुप अटैच, इसका ऑक्सीडेशन कर दें आप, potassium permanganate K M N O four H plus या K M N O four O H minus, फिर बाद में एच प्लस, ऐसे ना, potassium permanganate acidic medium, potassium permanganate basic medium, potassium dichromate acidic medium है, तो इसका पहला कार्बन एसिड में ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो this question can be asked from here, यहां से पूछ सकता है, जैसे मैं आपसे पूछूं ऐसे ये, और यहां पर लाओ यहां से पूछता हूं, हमने लिया ऑर्थोजाइलिन, फिर ऑर्थोजाइलिन का हमने ऑक्सीडेशन कर दिया, के एम एन ओ फोर और एच प्लस, हमने बना दिया ए, ठीक है, यहाँ पर बन जाएगा एसिड। फिर हमने एसिड का रिएक्शन करा दिया अमोनिया के साथ और हीट कर दिया, ये बना दिया बी, और फिर बी की हमने स्ट्रॉन्ग हीटिंग कर दी, स्ट्रॉन्ग हीट, फिर बना दिया ये सी, सी का हमने इससे रिएक्शन करा के बना दिया P N Q, identify A B C and P N Q. तो कर सकते हैं ना, ये जो ऑर्थो वाला बनेगा ये थैलिक एसिड, ठीक है। इसके बाद अमोनिया से रिएक्शन करेंगे, हीट करेंगे तो ये बन जाएगा थैल एमाइड, हीट भी दिया है तो बन जाएगा थैलिक एसिड का एमाइड, और फिर थैलिक एसिड की एमाइड को हीट करते हैं तो बन जाएगा थैलीमाइड। ओके, तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। ओके, एक बात और याद रखना, इसको कहा जाता है थैलिक एसिड। अब मैं आपको बता दूं, इसे याद कर लेना, बेंजीन के ऑर्थो पोजीशन पे दो सी डबल एच ग्रुप होना तो इसको कहते हैं phthalic acid, P H T H A L I C, phthalic acid. और यही दो सी डबल एच ग्रुप एक दूसरे के मेटा पोजीशन पे हो बेटा तो इसको बोलते हैं आइसोथैलिक एसिड। ये नाम याद कर लेना, isophthalic acid, P H T H A L I C. और यही दोनों एक दूसरे के पैरा पोजीशन पे हो, वन फोर पोजीशन पे हो, तो इसको बोलते हैं terephthalic acid, ter P H T H A L I C, terephthalic acid. Terephthalic acid में अगर हमने इथाइलिन ग्लाइकॉल मिला दिया, C S two O H, C S two O H और हीट कर दिया, तो जो पॉलीमर बनता है इसका नाम होता है टे, टर टेरिलीन, टेरिलीन होता है, पॉलीमर बन जाता है। तो टेरिलीन टरथैलिक एसिड से बना होता है, ये टरथैलिक एसिड टेरिलीन बनाता है। ये IIT JEE advance में पूछा गया था कि benzene one two dicarboxylic, benzene dicarboxylic acid का वो आइसोमर जिससे हम टरथैलिक एसिड बनाते हैं वो यही होगा। उस स्टेटमेंट में पूछा गया था, अगर आपको ये बात नहीं पता होगी तो आप उस क्वेश्चन को नहीं कर पाते, एडवांस का क्वेश्चन था। तो चलिए इसी के साथ Gabriel Phthalimide Synthesis का कंसेप्ट मैंने सिखा दिया। इससे आप क्या याद रखोगे, वन डिग्री अमाइन बनाते हैं लेकिन जिसका रिस्पेक्टिव रिलेटेड जुड़ा हुआ alkyl halide S N two show करता, ठीक है, और इससे टू डिग्री थ्री डिग्री अमाइन का फॉर्मेशन नहीं कर पाते। अब इस पे क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे, ये कुछ क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ, यही सेम क्वेश्चन जो मैंने अभी अभी आपको बोला था वही क्वेश्चन यहाँ पे लिख दिया। यह है ऑर्थोजाइलिन, वापस सेम क्वेश्चन, दिखने में डर लग रहा है लेकिन दम नहीं इसमें, है ना? है क्या दम इसमें? ऑर्थोजाइलिन, ऑर्थोजाइलिन का KMnO4 से ऑक्सीडेशन कर रहा है तो बन जाएगा ये थैलिक एसिड। थैलिक एसिड का अमोनियम से रिएक्शन कराएंगे तो बन जाएगा ammonium salt of phthalic acid. फिर हीट करेंगे तो बन जाएगा थैलमाइड। अभी भी आपने, हमने वही चीज हम वापस पढ़ रहे हैं। फिर स्ट्रॉन्ग हीट करेंगे तो बन जाएगा थैलीमाइड। फिर थैलीमाइड का बेस के साथ रिएक्शन कराएंगे तो ये बन जाएगा सॉल्ट ऑफ थैलीमाइड। इस सॉल्ट ऑफ थैलीमाइड का रिएक्शन सी एच थ्री आई से करा देंगे, यहाँ पर प्लस यहाँ पर माइनस चार्ज, तो ये यहाँ अटैक करके इस आई को रिप्लेस कर देगा और बना देगा ये एन मिथाइल थैलीमाइड। अब एन मिथाइल थैलीमाइड की हाइड्रोलिसिस करेंगे वाटर एच प्लस के साथ, तो यहाँ पर सॉल्ट नहीं बनेगा, ये गलती से लिखा गया है जी, यहाँ पर बन, क्योंकि ये वाटर लिखा हुआ, अगर KOH के प्रेजेंस में लिखा होता तो सॉल्ट बनता। यहाँ पर बन जाएगा एक जो बनेगा ये H, ये बन जाएगा मिथाइल एमाइन, और जो G बनेगा ये बन जाएगा और phthalic acid, sorry benzene one two dicarboxylic acid या थैलिक, ये G है, ये H है, ये F है, ओके दैट्स ऑल, ये E है, ये D है, ये C है, दैट्स ऑल। इसका रिएक्शन बेंजाइल क्लोराइड के साथ करा दीजिए, जी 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 बेंजाइल क्लोराइड के साथ कराई तो यहाँ पर बन जाएगा आपका ये आई जो होगा वो होगा एन बेंजाइल थैलीमाइड। अब एन बेंजाइल थैलीमाइड का वाटर से रिएक्शन करा दें, ये बॉन्ड टूट जाएगा, ये बॉन्ड टूट जाएगा, वाटर का OH यहाँ, H यहाँ, वाटर का OH यहाँ, H यहाँ जुड़ जाएगा, एंड वी गेट, हमें क्या प्राप्त, ये तो हुआ आई।
हमें दो चीज प्राप्त होगा, के और एल। अब इसमें जो KOH और CCl3 के साथ फाउल स्मेलिंग कंपाउंड बनाता है, इसका मतलब वो एमाइन होगा। तो ये जो एल फॉर्म है ये एमाइन होगा, क्योंकि ये कार्बिल एमीन रिएक्शन है। PH CS2 NS2 last episode में आपने पढ़ा था कि वन डिग्री एमाइन का रिएक्शन अगर हम KOH और क्लोरोफॉर्म के साथ कराते हैं तो बनता है आइसोसाइनाइड, जिसे फाउल स्मेलिंग कंपाउंड कहते हैं, PH CS2 NC, यही है। तो ये हुआ एल। मैं बात कर रहा हूं के की, अगर के की पूछा जाए आपसे, ये के कंपाउंड यहां पर क्या होगा, तो के कंपाउंड होगा दिस वन। अच्छा एच थ्री ओ प्लस है तब तो यहां पर बनेगा दिस वन, ये रहा के। ये है आपका क्वेश्चन। तो आप इस क्वेश्चन में से कोई सा भी एक बीच का स्टेप आपके, एक दो स्टेप, कोई भी बीच का स्टेप आपके जेईई मेंस या नीट में आ सकता है, बोर्ड में आ सकता है, और इस प्रकार से मल्टीपल स्टेप के रिएक्शन आपके एडवांस में आ सकते हैं। बीच के एक दो स्टेप उठा लो तो जेईई मेंस और नीट में पूछे जा सकते हैं, और मल्टीपल स्टेप उठा लो तो वो आपके जेईई एडवांस में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। Which amines among following can be synthesized by Gabriel Phthalimide synthesis method. यहाँ पर एक करेक्शन था तो मैंने काट के लिख दिया, ठीक है। वैसे अब बोर्ड में कंप्यूटर में कराने से अच्छा मैंने बोर्ड में कर लिया जी। Which amines among following can be synthesized by Gabriel Phthalimide synthesis. तो आप जानते हैं इससे हम किसका फॉर्मेशन करते हैं, F U one degree amine, F U, not all, कुछ वन डिग्री अमाइन का हम फॉर्मेशन करते हैं। तो ये वन डिग्री अमाइन है, ये हम बना सकते हैं। ये इथाइल जी, क्योंकि इसका जो रिलेटेड एल्काइल हैलाइड है, मिथाइल हैलाइड, वो बहुत बढ़िया S N two reaction show करता है, जो हमें पता है। इसका जो रिलेटेड एल्काइल हैलाइड है C S three C L, ये एस एन टू शो करता है। इसका related alkyl halide ethyl chloride, ये S N two reaction show कर सकता है, तो इसे बना सकते हैं। एरोमेटिक एमाइन हम नहीं बना सकते, इसको बना सकते हैं क्योंकि इससे रिलेटेड जो एल्काइल हैलाइड होगा वो S N two reaction show करता है। जिसका alkyl halide S N two reaction show कर सकता है उस एमाइन को बना सकते हैं। इस एमाइन को नहीं बना सकते क्योंकि ये टू डिग्री एमाइन है, हम सिर्फ वन डिग्री एमाइन को बना सकते हैं। तो ए बी डी और आगे, हाँ इसमें भी है, ये टू डिग्री एमाइन है क्योंकि नाइट्रोजन के दोनों तरफ कार्बन अटैच है, तो इसको हम नहीं बना सकते। थ्री डिग्री एमाइन नहीं बना सकते, ये नाइट्रोजन के दो दोनों साइड कार्बन है, नाइट्रोजन दो कार्बन से अटैच है, लेफ्ट कार्बन राइट कार्बन, तो इसको भी नहीं बना सकते। नाइट्रोजन तीन कार्बन से अटैच है, है ना, थ्री डिग्री अमाइन है, तो इसको भी हम नहीं बना सकते। वैसे मैंने आपको वन डिग्री टू डिग्री अमाइन पहचानने का तरीका ट्रिक बताया था, कहीं पर नच टू ग्रुप दिखे तो वो वन डिग्री होगा, हाइड्रोजन घटता जाएगा, कहीं पर एन एच दिखे तो वो टू डिग्री होगा, कहीं पर एन दिखे तो ये थ्री डिग्री है ना, NH two N H N N, one degree two degree three degree amine जी ये है। तो ये एन एच है टू डिग्री, एन है थ्री डिग्री, हाइड्रोजन घटेगा डिग्री बढ़ेगी, न नच नच टू हाईएस्ट डिग्री का ना होता। नेक्स्ट ये क्वेश्चन है एपिसोड नंबर नाइन का, जिसमें मैंने आपको पढ़ा था कार्बिल एमाइन रिएक्शन। अब हम उसमें उस कार्बिल एमाइन रिएक्शन और आपके कुछ इंफॉर्मेशन और हैं, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो आपको पता है उसका यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए जी, सबसे पहला रिएक्शन है कि इस एनिलीन एरोमेटिक एमीन, इस एनिलीन या एरोमेटिक एमीन का क्लोरोफॉर्म केवेज के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ये बन जाता है फिनाइल, एनिलीन कन्वर्ट हो जाता है फिनाइल आइसोसाइनाइड आ एन सी। फिर फिनाइल आइसोसाइनाइड का रिएक्शन अगर हम वाटर के साथ कराते हैं तो एक बात याद रखना आप, अगर हम साइनाइड का रिएक्शन कराते हैं सी ट्रिपल बॉन्ड एन का H प्लस आयन की उपस्थिति में, है ना, वाटर के साथ, वाटर और H plus ion, acidic hydrolysis इसको कहते हैं, तो ये कार्बन कार्बोक्सिलिक एसिड में ऑक्सीडाइज हो जाता है और जो नाइट्रोजन है इसके साथ हाइड्रोजन जुड़ जाते हैं और ये बन जाता है अमोनिया। यदि कहीं पर आइसोसाइनाइड ग्रुप जुड़ा हो, एनसी जुड़ा हो, तो इस नाइट्रोजन से जो जुड़ा है वो तो जुड़ा ही रहेगा, नाइट्रोजन से एक आर जुड़ा है, बाकी वाटर आ जाएंगे, ये बन जाएगा एमाइन, और जो किनारे वाला कार्बन है ये बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। इसका मैकेनिज्म हम आगे बताएंगे जी, इसका मैकेनिज्म हम आगे सीखेंगे कैसे ये होता है। अभी तो बस इतना जान लो, साइनाइड और आइसोसाइनाइड की हाइड्रोलिसिस करेंगे तो साइनाइड में नाइट्रोजन से अगर कुछ नहीं जुड़ा है, साइनाइड में एन किनारे होता है तो ये अमोनिया में कन्वर्ट होता है, और आइसोसाइनाइड में एन से जो आर जुड़ा होता है वो तो जुड़ा रहता है, इस पर दो हाइड्रोजन और जुड़ जाते हैं तो ये एमाइन में कन्वर्ट हो जाता है, और कार्बन जो किनारे वाला है ये कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो वही वाला याद रखना इसमें, उसी कंसेप्ट के आधार पर इसमें जो किनारे वाला कार्बन है ये ये कार्बोक्सिलिक एसिड हो जाएगा और ये एमाइन बन जाएगा। और ये कहना है कि जो सी वाला कंपाउंड है वो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करके CO2 बनाता है, अर्थात जो सी वाला कंपाउंड है वो ये फॉर्मिक एसिड होगा, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड ही तो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करके CO2 gas बनाता है। और इधर जो बनेगा नाइट्रोजन से जो जुड़ा है ये बेंजीन रिंग वो तो जुड़ा ही रहेगा, प्लस नाइट्रोजन पे दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे वाटर से।
ये वन डिग्री अमाइन और कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है, ठीक है। फिर ये बी और सी को आपस में रिएक्शन करा रहे हैं, तो बी और सी को अगर आपस में रिएक्शन करा के हीट कर रहे हैं तो देखो बी आपका बेस है, बी और सी में से बी बेस और सी, इनका अगर हम आपस में रिएक्शन करा दें तो सबसे पहले बनेगा सॉल्ट, ये बन जाएगा P H N H three plus, इसका H ये एन एच टू चुरा लेगा, ये आ जाएगा एन एच थ्री प्लस और ये आ जाएगा O माइनस सी ओ एच, ये सॉल्ट। अब इसे सॉल्ट आप फॉर्मिक एसिड कहिए, इधर फॉर्मिक एसिड है, है ना। अब अगर इसको हीट कर दें तो यहाँ से H2 और ये O बाहर निकल जाएंगे, ये नाइट्रोजन के दो H और ये O बाहर निकल जाएंगे, ये NH इसके साथ डायरेक्ट जाके जुड़ जाएगा, तो we get P H N H C O H. नाम इसका है एन फिनाइल फॉर्मामाइड या N phenyl methanamide, IUPAC name N phenyl formamide, ये तो common name. N phenyl methanamide IUPAC name है, ये एमाइड। और आप सब जानते हैं कि लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड द्वारा अगर हम रिडक्शन करते हैं तो इस कार्बन से जुड़ा हुआ ये O बाहर भाग जाएगा एंड ये रिड्यूस हो जाएगा एंड we get, हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, P H N H C S three, ये P H N H C S three, ये बन जाएगा एन मिथाइल एनिलीन। आप ट्राई करिएगा कि कैसे, यहाँ पर एक बार ट्राई करिएगा कि कैसे सी एन और एन सी की हाइड्रोलिसिस होने पर कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। ओके, थैंक यू करने से पहले एक मैं मैकेनिज्म आपको बता दूं। साइनाइड की हाइड्रोलिसिस करते हैं तो कैसे कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, मैं सिखा देता हूं आपको। या आइसोसाइनाइड ही सिखा दूं, आइसोसाइनाइड सिखा दूंगा तो साइनाइड आप अपने आप सीख जाएंगे। ये आइसोसाइनाइड का स्ट्रक्चर, यहाँ पर प्लस होता है, यहाँ पर माइनस चार्ज होता है। जैसे इसमें आप एस थ्री ओ प्लस मिलाते हैं, एस थ्री ओ प्लस का मतलब होता है वाटर और एच प्लस। इसमें सबसे पहले जो एच प्लस होता है वो कार्बन से जुड़ के बना देता है आर एन सी एच और ये प्लस चार्ज। फिर ये प्लस चार्ज वाला नाइट्रोजन इस पाई बॉन्ड को तोड़ लेता है, जिससे कार्बन पर प्लस आ जाता है, और इस प्लस वाले कार्बन पर ये आ जाएगा N lone pair C plus और ये एच। फिर बेटा ये जो प्लस वाला कार्बन है इस पर वाटर अपना लोन पेयर डोनेट कर देता है, ऐसे जुड़ जाता है और बन जाता है R N double bond N sorry C H O H H plus. अब यहाँ से ये H प्लस निकलता रहता है और जोड़ता रहता है, फिर से यहाँ से H प्लस निकलेगा। H प्लस निकलने के बाद हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, R N double bond C H H और ये OH। अब देखो कार्बन कार नाइट्रोजन डबल बॉन्ड, इसी पर OH ग्रुप है, तो ये इनॉल जैसा फील नहीं आ रहा है, इसमें टाइटोमेरिज्म होता है। कैसे? ये ऑक्सीजन का लोन पर रेजोनेंस करके इधर जाता है, ये वाला बॉन्ड नाइट्रोजन पर जाएगा और नाइट्रोजन का माइनस इस H से जुड़ जाता है, तो टाइटोमेरिज्म के माध्यम से ये बन जाता है R N H C O H. फिर इसके आगे वाटर H प्लस आप लेंगे, ये वाटर H प्लस क्या करेगा, मैं सीधे सीधे यहाँ पर थोड़ा बता दूं, ये इनके बीच का बॉन्ड वाटर यहाँ अटैक करेगा, है ना, H प्लस की मदद से ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, N पर आ जाएगा माइनस, यहाँ पर आ जाएगा प्लस, वाटर का OH यहाँ जुड़ जाएगा, H यहाँ जुड़ जाएगा, and we get R N S two plus O H C O O H, ये ये बन जाएगा one degree amine plus formic acid. ठीक इसी प्रकार से आप चाहें तो साइनाइड के मैकेनिज्म को खुद बना सकते हैं। एक बार आप बनाइएगा किसी एक एपिसोड में, इसके मैकेनिज्म को मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि अगर हम इसका रिएक्शन, ठीक है, साइनाइड का रिएक्शन वाटर और H प्लस से कराते हैं तो क्या बनेगा। ये बन जाएगा कार्बन से जो जुड़ा हुआ ये आर और सॉरी ये कार्बन और एल्काइल ग्रुप, एल्काइल ग्रुप जो कार्बन से जुड़ा है ये बन जाएगा आर सी ओ ओ एच और प्लस किनारे वाला जो नाइट्रोजन है ये बाहर निकल के बन जाएगा अमोनिया गैस। अब आप चाहें तो इसके मैकेनिज्म को ट्राई कर सकते हैं, किसी एपिसोड में मैं इसका मैकेनिज्म भी समझा दूंगा। ये आइसोसाइनाइड का मैकेनिज्म कठिन होता है तो मैंने बता दिया, बाकी साइनाइड का तो बहुत आसान है ना। यहाँ H जोड़ेंगे, यहाँ OH जोड़ेंगे, टाइटोमेरिज्म करेंगे, एमाइड बनेगा और फिर एमाइड को तोड़ देंगे, एसिड और अमोनिया बन जाएगा। ठीक है, तो मेरी शुभकामनाएं आप सबके साथ है और मुझे पूरा उम्मीद है, यकीन है कि आपको बेनिफिट हो रहा होगा। और गारंटी आपके एग्ज़ाम में जो मैंने चार पांच नेम रिएक्शन एमाइंस के लिए हैं उससे हंड्रेड परसेंट किसी न किसी के एग्ज़ाम में वो जरूर आएगा। जेईई मेंस के कई शिफ्ट होने वाले हैं, अप्रैल वाले में भी, मई वाले में भी, एडवांस में भी आने के चांसेस हैं, नीट में भी आने के चांसेस हैं, बोर्ड में भी आने के चांसेस हैं। तो ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। गैब्रियल थैलिमाइड में सिर्फ अब आपको क्या याद रखना है, आंख बंद करके, अरे यार इससे हम वन डिग्री अमाइन का फॉर्मेशन करते हैं, लेकिन हम उस वन डिग्री अमाइन का फॉर्मेशन करते हैं जिससे related alkyl halide S N two reaction show करता है। और इस हाँ स्टार्ट हम कहाँ से करते हैं, थैलिमाइड से।
ओके, थैंक यू। तो आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। बाकी take care yourself, your family. Thank you so much to all of you. And याद रखना मेरी बात, डरना नहीं, डर के आगे जीत। मेरा पिछले दो, दो हज़ार चार, दो हज़ार चार से मैं इस फील्ड में हूँ, पढ़ा रहा हूँ आईटी की फील्ड में। मैंने देखा है कि अभी एवरेज से एवरेज बच्चा, एवरेज बच्चा भी अगर दम से लगा दे, दो महीने तक लगातार अगर अपनी पूरी ताकत लगा दे, तो गारंटी के साथ अगर वो सिलेक्शन के बाहर है तो सेलेक्ट हो जाता है, सिलेक्शन के अंदर है तो रैंक दे देता है, रैंक अच्छी देने वाला है तो और अच्छी रैंक दे देता है। टू डिजिट वाले रैंक वन डिजिट में कन्वर्ट हो जाते हैं, थ्री वाले टू में कन्वर्ट हो सकते हैं। आखिरी दिन तक तुम मेहनत करो, अगर सफल मत होना तो तुम चाहे तो मुझे जो भी बोलना है बोल लेना अपने मन में, है ना, लेकिन मेरी गारंटी है कि तुम सफल जरूर होगे। और अगर तुम सफल हो जाना तो अपने IIT, NIT, triple IT, medical college या किसी शहर के डीएम बनने के बाद मैसेज करना, सर आपकी बात सत्य हुई, आपने कहा लास्ट डे तक मेहनत करो, लास्ट डे तक मैंने मेहनत किया, देखो मैं सफल हो गया। पक्का, ये मेरा एक्सपीरियंस कहता है। ठीक है, तो चलिए आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। Take care yourself, your family. Thank you.